हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से बाजू की कटिंग एंड स्टिचिंग। अब देखिए, बहुत लोगों को दिक्कत आती है बाजू लगाने में, तो बाजू की चौड़ाई हमें कितनी रखनी है और इसको हम कैसे लगाएंगे वो भी टिप्स बताऊंगी आपको। तो आप मेरी ये वीडियो पूरा देखें, अगर अच्छी लगे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये हमारा अस्तर है तो अस्तर की कटिंग कर लेंगे। अब देखिए, जो साड़ी है तो इसका कपड़ा देखिए ये चौड़ाई में कम है, तो अब हमें चौड़ाई कैसे बढ़ानी है वो भी हम चौड़ाई भी बढ़ाएंगे। तो देखिए, यहाँ पे इसकी जो अस्तर की चौड़ाई है वो है 16 इंच की चौड़ाई है अस्तर की, और ये डबल है। अब इसको हम ऐसे डबल करेंगे। तो देखिए, हमें अपनी लंबाई लेनी है पहले, जैसे हमें 8 इंच की बाजू रखनी है तो हम यहाँ पे 9 इंच लेंगे। तो अगर 9 इंच की बाजू रखनी है तो 10 इंच लेंगे। तो इस तरीके से हमें अपनी लंबाई लेनी है पहले। तो हमने 9 इंच की बाजू रखनी है तो हमने 10 इंच लिया है लंबाई में। अब अस्तर की चौड़ाई है हमारी यहाँ पे 16 इंच की, तो यहाँ पे देखिए 8 इंच है। अब हम क्या करेंगे, कटिंग, तो 3 इंच लेंगे। अब इसको देखिए ऐसे करके ऐसे ऊपर की साइड ले जाएंगे। अब देखिए, हमारी ऐसे मोरी है 12 इंच की, तो यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब देखिए, यहाँ पे हमारी चौड़ाई कम है तो हमें यहाँ पे मोरी की कटिंग नहीं करनी है, क्योंकि बाद में हम इसको ढीला करना कर सकते हैं, तो मोरी की कटिंग नहीं करेंगे। अब देखिए, ये जो कटिंग का कपड़ा बचा हुआ है इसको हम यहाँ से जो जुड़ा है इसको अलग कर लेंगे इस तरीके से। अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए हमारे जो कपड़े की चौड़ाई है साड़ी वाले कपड़े की, यहाँ पे देखिए कम है, 14 इंच है। तो हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे इस तरीके से। तो इस तरीके से हमें रखना है। तो देखिए, यहाँ पे पहले हमें 16 इंच करना है। अब यहाँ पे इसी की लंबाई लेनी है।
अब ये दो टुकड़े कर लिए हमने। अब हम यहाँ पे दो टुकड़े यहाँ पे लगाएंगे चौड़ाई बढ़ाने के लिए। तो देखिए पहले हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे और फिर इसको रख के जोड़ेंगे। तो अभी मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ और ये जोड़ ज़्यादा दिखाई भी नहीं देगा। तो जब भी हमारी चौड़ाई कम है तो हम इसी तरीके से निकालेंगे। तो अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताती हूँ। अब देखिए जैसे ये साड़ी का कपड़ा है तो अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे खोलेंगे और ऐसे करके रखना है, क्योंकि यहाँ से जोड़ेंगे तो यहाँ पे हमें बाजू की कटिंग करनी है। तो यहाँ पे देखिए हम ये इसको जोड़ेंगे। अब देखिए इस तरीके से हमें जोड़ना है। अब अस्तर वाला जो कटिंग है उसको इसके ऊपर रखेंगे। ये अस्तर की जो कटिंग है इसके ऊपर रखना है। तो देखिए यहाँ पे हमें बराबर रखना है पूरा, और यहाँ पे थोड़ा सा टुकड़ा आएगा क्योंकि ये डिजाइन दो कलर की हो जाएगी ना, तो यहाँ पे हमें बराबर रखना है। अब यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे।
अब अस्तर के बराबर कटिंग कर ली और इस तरीके से यहाँ पर जोड़ आएगा। अब देखिए दोनों को बराबर रखेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मोरी की कटिंग कर लें। तो देखिए जोड़ते समय हमें एक बात का ध्यान रखना है कि जो जोड़ है तो इस तरीके से जोड़ना है कि पीछे की साइड आए। अब इसके बाद बाजू जोड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये जोड़ है वो पीछे की साइड आएगा। तो बाजू लगाने से पहले हम इसको नापेंगे। यहाँ से थोड़ी सी सिलाई खोल लेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे 1 इंच छोड़ के इसको नापेंगे। अब देखिए यहाँ पे इतना छोटा पड़ रहा है, तो दोनों साइड हमें 1.5-1.5 इंच छोड़ के लगानी है बाजू, क्योंकि ये हमारा जो 1.5 इंच कपड़ा है उसको थोड़ा छोड़ना है, उतना ही रखना है यहाँ पे आधा इंच, क्योंकि ये कपड़ा चौड़ाई में कम है और बाजू हमें इसी की लगानी है क्योंकि ये डिजाइन है, तो इसी तरीके से लगेगी इसकी बाजू। तो पहले हम यहाँ पे जो छोटा बड़ा है इसको भी बराबर कर लें। अब यहाँ पे 1.5 इंच छोड़ के लगाएंगे। अब लगाते समय देखिए हमें बाजू को खींचना नहीं है, ना आरुमल को खींचेंगे। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमारी मोहरी है 12 इंच की, तो हम यहाँ पे 6 इंच पे निशान लगा लेंगे फिटिंग का, और जो हमारी सिलाई है फिटिंग की उसमें जोड़ देंगे।
देखिए इस तरीके से हमारी ये बाजू आएगी और यहाँ पे पीछे एक जोड़ आया है। तो अगर चौड़ाई कम है तो इसी तरीके से हमें जोड़ लगाना है। अब अच्छे से हम यहाँ पे प्रेस लगा लेंगे और इसी तरीके से हमें दूसरी बाजू बनानी है। तो अगर कपड़े की चौड़ाई कम है तो इसी तरीके से बनाएंगे। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।